वो वक्त गया जब तंखाओं में गुजारा होता था बने हो द्रोगा तो गया तो उपर की कवाई हो चाहिए कुछ एक शेर पढ़कर पहले महुल बनाने की कोशिश करता हूं देखते हैं किस तरीकी की शेयरी आप लोग सुनना पसंद करेंगे आगाश भाई मुसीबतों की सियाही से लिखी गई है मेरी तकदीर दिन और साल बदल जाने से क्या होगा मुसीबतों की सियाही से लिखी गई है मेरी तकदीर दिन और साल बदल जाने से क्या होगा दीमक लगी मेरी लोहे की अल्मारी में मेरा वक्त खराब है घड़ी के सेल बदलवाने से क्या होगा और मैनेजर की डाइरी में बंद हो दिन और रात की मसरूफियात मैनेजर की डाइरी में बंद हो दिन और रात की मसरूफियात भला ऐसी शोहरत पा जाने से क्या होगा और अंग्रेजों की जूतिया सीधी की तुमारे बुज़गों ने फिर सुनना चाहे शोड़ दो तुम्हारे आस्तीन चड़ाने से क्या होगा और बाद मेरे मरने के तुम भी कर लोगी दूसरा निकाह बाद मेरे मरने के तुम भी कर लोगी दूसरा निकाह बला मेरे मर जाने से क्या होगा मेरी बातों पर यकीन करके घर जाईए मेरी बातों पर यकीन करके घर जाएए चैन से जीना है तो मर जाएए मेरी बातों पर यकीन करके घर जाएए और चैन से जीना है तो मर जाएए और अलाद बदल है तुम्हारे अमल का आकाश भाई बहुत कुंडिया लगा रहे हो तुम औलाद बदल है तुम्हारे अमल का बहतर ये होगा के सुदर जाईए औलाद मेरी बातों पर यकीन करके घर जाईए चैन से जीना है तो मर जाईए और औलाद बदल है तुम्हारे अमल का बहतर ये होगा के सुदर जाईए और जादा मुश्किल नहीं है मुहबत घबराते क्यों जादा मुश्किल नहीं है मुहबत घबराते क्यों वो शेर बढ़ता ना वो लड़की किती अच्छी है ब्रो तो जादा मुश्किल नहीं है मुहबत घबराते क्यों बस अल्फाजों में उल्जाने का हुनर चाहिए ये परदाए हकीकत है यूही नहीं कुछ भी कह दो कुछ भी लिख दो संसद नहीं है जो बात कहकर मुकर जाईए संसद नहीं है जो बात कहकर मुकर जाईए और शायरी नाम है जज़वातों का कोई खेल नहीं पाओ दाबी बुज़गों के अगर अलफाजों में असर चाहिए और एक शेर मैं आपके बीश में रखूँगा के हम उनकी गलतियों को नादानिया बताने वाले हैं हम उनकी गलतियों को नादानिया बताने वाले हैं ये जितने हैं आशिक उनको अपनी कहानिया सुनाने वाले हैं और उन्हें हैं नाज उनका शोहर जहाज उडाता है उन्हें है नाज उनका शोहर जहाद उडाता है हमें है फक्र हम कबूतर उडाने वाले है हमें है फक्र उन्हें है नाज उनका शोहर जहाद उडाता है हमें है फक्र हम कबूतर उडाने वाले है हमने अपना घर छोड़ा काम के लिए मैंने अपना घर छोड़ा काम के लिए तुम कुटिया में बने बैठे हो आशो आराम के लिए हमने अपना घर छोड़ा काम के लिए तुम कुटिया में बने बैठे हो बाबा आशो आराम के लिए और हनुमान भी भगवान हो गए लगा कर खुद में आग हनुमान भी भगवान हो गए लगाकर खुद में आग तुम भी तो दिल चीर के दिखाओ राम के लिए के तूटे हुए दिल की दवाई होनी चाहिए मेरे हुज़रे की अब सफाई होनी चाहिए उन्हें पाने का मसाला है अदालते लगी हैं शहर में रकीबों के हक में सुनवाई होनी चाहिए और छोटे छोटे बच्चे मिट्टी का घर बना कर खेल रहे हैं हमारी भी जूट मूट की सगाई होनी चाहिए और वो वक्त गया जब तनखाओं में गुजारा होता था बने हो दरोगा तो उपर की कबाई होनी चाहिए